दारू और बेचते थे, सब चीज़ गांजा भांग सब बेचते थे, तो सब जाते थे पीने के लिए, तो वो भी जाते थे। पूरे मोहल्ले बच्चा बच्चा सब पूछ लीजिए, दारू उरू का बोतल सब मिला, लेकिन मुखिया जी जो गए ना यहाँ से, तो सब चीज़ को विनोद बम पर सबको लेके नदी में फेंक दिए। सबको वहाँ पर से ये सब सामान को जो बेच रहे थे सबको हटा दिए। पुलिस के आने से पहले ही काम हो गया।
मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी की हत्या के मामले में अब नया मोड़ आ गया है। इस हत्याकांड के मुख्य आरोपी kazim ansari की पत्नी नजराना खातून ने सनसनीखेज खुलासा किया है। उनका दावा है कि जीतन सहनी नशे का कारोबार करते थे। उन्होंने आरोप लगाया कि जीतन सहनी गांजा, भांग और शराब बेचते थे और खुद भी शराब पिया करते थे। नजराना खातून ने कहा कि उनका पति बिल्कुल बेगुनाह है और पुलिस ने जबरन इस मामले में उनके पति को फंसाया है।
क्या आखिर पति आपके उस वहाँ जाते क्यों थे?
दारू और बेचते थे, सब चीज़ गांजा भांग सब बेचते थे, तो सब जाते थे पीने के लिए, तो वो भी जाते थे। हम क्या कहेंगे, पूरे मोहल्ले बच्चा बच्चा सब पूछ लीजिए, सब वहाँ पे जाते थे पीने खाने वाला सब। दारू बेच रहे थे, सब चीज़ बेच रहे थे, तो जाते थे सब पीने के लिए।
क्या क्या मतलब जो बंद है शराब वो वहाँ मिलता था और नशा का सामान सब मिलता है, क्या क्या मिलता था?
दारू भी बेचते थे, गांजा भांग सब बेचते थे, सारा चीज़ बेचते थे, जितना भी नशा का चीज़ है सब बेचते थे।
लेकिन जब उनकी हत्या हो गई तो सुबह पुलिस गई तो कुछ नहीं मिला नशा का सामान।
हाँ, दारू उरू का बोतल सब मिला, लेकिन मुखिया जी जो गए ना यहाँ से, तो सब चीज़ को विनोद बम पर सबको लेके नदी में फेंक दिए। सबको वहाँ पर से ये सब सामान को जो बेच रहे थे सबको हटा दिए। दारू उरू सब था, बोरा बोरा सबको निकलवा दिए।
पुलिस के आने से पहले।
पुलिस के आने से पहले ही काम हो गया।
kazim ansari की पत्नी नजराना खातून ने आगे कहा कि जीतन सहनी उनके पति को भी जबरदस्ती शराब पिलाते थे। नजराना का ये भी दावा है कि जीतन सहनी के इन कारोबार की जानकारी आसपास के लोगों को भी थी। नजराना ने यह भी बताया कि उनके पति और जीतन सहनी के बीच चाचा भतीजे जैसा रिश्ता था और दोनों साथ बैठकर खाना खाते थे। इसके साथ ही नजराना ने पुलिस पर भी कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उसका कहना है कि पुलिस ने उनके पति को पीट पीट कर जबरन हत्या का आरोपी बनाया है। नजराना ने यह भी कहा है कि घटना की रात वो घर में अपने बेटे के साथ पूरी रात सो रहे थे। नजराना का यह भी दावा है कि जीतन सहनी भांग, गांजा, शराब जैसे नशे का सामान बेचते थे। गांव का बच्चा बच्चा ये जानता है। गांव के नशेड़ी लोग जीतन सहनी से नशे का सामान खरीदने पहुंचते थे। उसने कहा कि जीतन सहनी की हत्या के बाद पुलिस के पहुंचने के पहले घर से शराब समेत नशे का सारा सामान दूसरे की तरफ फेंक दिया गया। काजिम के बड़े बेटे ने भी मां की बात का समर्थन करते हुए कहा कि घटना की रात वो मेरे साथ सो रहे थे।
बता दें कि पूर्व मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी यानी वीआईपी के चीफ मुकेश सहनी के 70 वर्षीय पिता जीतन सहनी की 16 जुलाई को दरभंगा जिले में उनके ही घर पर चाकू घोंपकर हत्या कर दी गई थी। अब इस मामले में bihar police को एक और बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस ने इस हत्याकांड में अब 3 और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार गिरफ्तार किए गए तीनों आरोपियों की पहचान सितारे, छोटे लहरी और मोहम्मद आजाद के रूप में हुई है, जबकि इस हत्याकांड का मुख्य आरोपी kazim ansari को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। Video desk, NBT online.